हेलो फ्रेंड्स फ्रेंड्स आज के स्टूडियो में हम transformer को discharge किस तरह किया जाता है आज के स्टूडियो में हम सीखने वाले हैं। हमें transformer में कोई भी मेंटेनेंस का कार्य करना हो या transformer में हमें कोई भी कार्य करना हो तो सबसे पहले हमें transformer को discharge करना काफ़ी ज़रूरी होता है। तो transformer को discharge किस तरह किया जाता है, proper process किस तरह होती है, safety के साथ हम transformer को किस तरह discharge कर सकते हैं, आज के स्टूडियो में हम काफ़ी आसान तरह से सीखने वाले हैं। देखिए, transformer में हमें कोई भी कार्य करना हो, चाहे transformer का ऑयल चेंज करना हो या कोई भी मेंटेनेंस का कार्य करना हो, सबसे पहले हमें transformer को discharge करना काफ़ी ज़रूरी होता है। यदि हम transformer को discharge नहीं करते तो उस कंडीशन में रिटर्न करंट आने के काफ़ी ज़्यादा चांसेस होते हैं। जैसा कि हमने कई बार सुना भी होगा कि transformer से रिटर्न करंट आने के कारण इसे शॉक लगा। तो सबसे पहले आपको transformer से रिटर्न करंट से बचने के लिए आपको उसे discharge करना चाहिए। तो discharge करने की proper process क्या होती है, चलिए हम समझ लेते हैं। नॉर्मली हमारे पास कोई भी transformer हो, चाहे वो क्या 33 केवी का हो या 11 केवी का हो, कोई भी transformer हो, सबसे पहले हमें उसे discharge करना चाहिए। देखिए क्या होता है, transformer में हमारे पास क्या होता है, डेल्टा टू स्टार connection होता है। जो इनपुट connection होता है वो डेल्टा में होता है, जो आउटपुट होता है वो स्टार में होता है। और इनपुट में हमारे पास आर वाई बी तीन सप्लाई आती है और जो आउटपुट होता है उसमें हमें पास R Y B and neutral, हमें यहाँ पे चार तार मिलते हैं, जिससे हमारे घरों में या जो भी हमारे पास लोड होता है वहां पर हमारे पास neutral भी जाता है। तो सबसे पहले discharge करने के लिए हमें क्या करना होगा हम समझ लेते हैं, क्योंकि ये काफी जरूरी है। यदि आप transformer को discharge नहीं करते तो उस कंडीशन में आपको शॉक लग सकता है और कोई भी बड़ा हादसा हो सकता है। तो सबसे पहले आपको discharge करने के लिए प्रोसेस क्या है, तो आपके पास जो सप्लाई आती है, आपके चाहे सब स्टेशन हो या कहीं पर भी हो, सबसे पहले आपकी जो सप्लाई आती है वह बेसिकली पोल के जरिए आती है आर वाई बी, और यहाँ पर आपका ए बी स्विच कनेक्ट किया जाता है। आपके सब स्टेशन में आपने देखा होगा ए बी स्विच होगा। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, ए बी स्विच को ऑफ करना है। देखिए, ए बी स्विच को ऑफ करने के लिए सबसे पहले आपके पास जितने केवी की लाइन है, चाहे 33 की लाइन हो या 11 केवी की हो, सबसे पहले आपको ग्लव्स पहनना काफी जरूरी है, क्योंकि safety का आपको ध्यान रखना है। क्योंकि लोड पर यदि आप उसे discharge कर रहे हैं तो ग्लव्स पहनना जरूरी है। या तो आपके पास जो आउटपुट में जो बेसिकली ये सर्किट ब्रेकर लगा हो, आप पहले जो लोड है आपका सभी लोड को पहले ऑफ कर लीजिए, क्योंकि आपको कभी भी लोड पर discharge या और एबी स्विच को ऑफ नहीं करना है। जो आपका आउटपुट में जितना भी लोड कनेक्ट है इसे सबसे पहले आप सर्किट ब्रेकर को यहाँ पे ऑफ कर दीजिए। आपका कोई भी लोड यहाँ पे आउटपुट में कनेक्ट नहीं है। उसके बाद आपको ग्लव्स पहनना है। ग्लव्स पहनने के बाद आपको एबी स्विच को ऑफ करना है। देखिए, आपने एबी स्विच को ऑफ कर दिया है, आपकी जो सप्लाई है वह क्या हो चुकी है, कट हो चुकी है।
अब इनपुट में आपके पास कोई भी सप्लाई नहीं आ रही है क्योंकि हमने यहाँ से एबी स्विच से कट कर दिया है। बट ध्यान ये रखना है आपको लोड को सबसे पहले ऑफ करना है। लोड को कभी भी रनिंग में ऑफ, रनिंग में एबी स्विच को ऑफ नहीं करना है, नहीं तो काफी ज्यादा स्पार्किंग होगी और कोई भी बड़ा हादसा हो सकता है। लोड को ऑफ करने के बाद आपको एबी स्विच को ऑफ करना है। अब यहाँ पर आपके पास कोई भी सप्लाई नहीं आ रही है। अब transformer को discharge करने के लिए आपको एक Discharging rood लेना होगी। देखिए बेसिकली एक Discharging rood होती है। Discharging rood में यहाँ पर हुक होता है इस तरह से, और यहाँ पर हमें वायर बांधना होता है। देखिए यहाँ पे हमें जो कि काफी सिक्स स्क्वायर एम एम या टेन स्क्वायर एम एम का मोटा वायर हमें बांधना होता है क्योंकि हमें इसे earth करना होता है। देखिए अब क्या होता है, नॉर्मली यदि आपके पास अर्थिंग अवेलेबल नहीं है तो transformer की बॉडी से हम क्या करते हैं, अर्थिंग करते हैं। नॉर्मली transformer के neutral को भी हम earth करते हैं और transformer की बॉडी को भी earth करते हैं। तो आपको क्या करना है, जो अर्थिंग का एक वायर आपने लिया है उसे ले जाकर सबसे पहले transformer में जहां पर आपने अर्थिंग की है वहां पर इस तरह से कनेक्ट कर देना है। देखिए अर्थिंग में सबसे पहले आपको कनेक्ट कर देना है और यह जो हुक होने वाला है इसे आपको transformer इनपुट में जो बेसिकली बुशिंग होती है, बुशिंग के ऊपर आपको इस तरह से पहले इसे हुक को लगा देना है। देखिए एक वायर को आपको यहाँ पे लगा देना है और यहाँ तो अर्थिंग की गई है। तो देखिए आपको क्या करना है, बारी बारी से पहले आपको इस फेस को discharge करना है, फिर आपको इस फेस को discharge करना है और फिर आपको इस फेस को discharge करना है। बट सबसे पहले आपको ध्यान रखना है कभी भी डायरेक्ट टच नहीं करना है क्योंकि वहां पे लीकेज करंट होने के कारण काफी ज्यादा स्पार्किंग हो सकती है। तो पहले आप रॉड को धीरे धीरे यहाँ पर ले जाइए। देखिए यदि यहाँ पे कोई स्पार्किंग नहीं हो रही फिर डिस्टेंस कम कीजिए, फिर डिस्टेंस कम कीजिए और फिर इसे यहाँ पे लगा दीजिए। तो देखिए यहाँ पे जितना भी लीकेज करंट होगा वो यहाँ पे earth हो जाएगा और कोई भी बेसिकली सीधे सीधे क्या होगा, शॉर्ट होगा। तो उस कंडीशन में क्या होगा, यहाँ पर जैसे बेसिकली कोई भी लीकेज करंट नहीं होगा। और यह सभी कार्य आपको बेसिकली ग्लव्स पहन के करना है। तो क्या करना है, एक वायर को अर्थिंग में लगा देना है और बारी बारी से तीनों फेज को discharge कर देना है। पहले आप थोड़ी दूरी पर रखें, फिर डिस्टेंस कम कर करके यहाँ पर आप लगा दीजिए। तो इस तरह से यहाँ पे जितना भी लीकेज करंट होने वाला है वो क्या हो जाएगा, ग्राउंड हो जाएगा और आप transformer में आप कार्य कर सकते हो। और उससे पहले आपको क्या करना है, तीनों फेजों को आपस में शॉर्ट कर देना है एक वायर के जरिए। इस तरह से आपको तीनों फेजों को भी शॉर्ट कर देना है। अब क्या होता है, नॉर्मली आउटपुट में आपने ब्रेकर को तो पहले ही ऑफ कर दिया है, बट आपको आउटपुट में भी इसे इस प्रकार से discharge कर देना है। देखिए Discharging rood को आपको लेना है, यहाँ पे ये वायर है इसे तो हमने पहले ही earth किया है और यहाँ पे बारी बारी से जो हमारे पास आउटपुट में कॉपर के टर्मिनल्स होते हैं इन चारों को भी हमें इस तरह से ग्राउंड कर देना है। क्योंकि बेसिकली क्या होता है, कैपेसिटर के कारण चार्जिंग करंट जो भी रह जाता है तो वह भी यहाँ से discharge हो जाएगा। तो आपको पहले इनपुट में बेसिकली देखा जाए तो एच टी साइड में करना है और फिर आपको एल टी साइड में या आउटपुट साइड में भी इस तरह से प्रोसेस करना है। और आपको जब भी कार्य करना हो तो यहाँ पे इसे शॉर्ट करके रखना जरूरी होता है। तो तीनों को आप इस तरह से शॉर्ट करके रख दीजिए, या नॉर्मली आप एक फेस को भी यहाँ से earth करके यहाँ पर रख दीजिए, उसके बाद आप transformer में कोई भी कार्य कर सकते हैं।
कई बार बड़े बड़े हादसे हो जाते हैं क्योंकि यहाँ पे रिटर्न करंट transformer से आ जाता है क्योंकि वो discharge नहीं करते। तो discharge करना काफ़ी ज़रूरी होता है और जो भी आप जो प्रोसेस करें, चाहे एबी स्विच को ऑफ करें या कोई भी कार्य करे Discharging rood को लगा, सबसे पहले आपको ग्लव्स पहनना है। 33 केवी की लाइन हो तो 33 केवी के ग्लव्स पहनना है, 11 केवी की लाइन हो तो 11 केवी के ग्लव्स पहनना है। और इनपुट और आउटपुट दोनों साइड आपको यहाँ पे क्या करना है, discharge कर देना है। सो आई होप आपको क्लियर हुआ हो transformer को discharge किस तरह से किया जाता है। यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक का बटन जरूर प्रेस करें, कोई डाउट हो तो कमेंट्स में जरूर पूछें, हम पूरी कोशिश करें उसका जवाब दे सके। सो आज के लिए इतना ही।